ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो संस्थान के तरफ से आए हैं मार्च के महीने के लिए, साथ ही एक offline काउंटर को बंद कर दिया जा रहा है tirupati में। कौन सा है ये offline काउंटर, साथ ही एक दर्शन टिकट के लिए और दूसरे दर्शन टिकट के लिए कितना गैप होना ज़रूरी है, और offline एकादशी के टिकट के बारे में भी आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो अंत तक बने रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले समझ लेते हैं कि offline काउंटर्स में कौन सा काउंटर बंद कर दिया जा रहा है। श्रीवानी ट्रस्ट डोनेशन के जो offline tickets मिलते थे दो जगह में मिलते थे, एक tirupati एयरपोर्ट में और दूसरा गोकुलम गेस्ट हाउस में जो कि tirumala में है। आज संस्थान ने एक प्रेस रिलीज के द्वारा भक्तों तक ये संदेश पहुंचाने की कोशिश की है कि offline श्रीवारी ट्रस्ट टिकट्स जो 10,500 का पर पर्सन का टिकट होता है, उन काउंटर्स को tirupati एयरपोर्ट में बंद कर दिया जाएगा और उन काउंटर्स को गोकुलम गेस्ट हाउस में शिफ्ट कर दिया जाएगा जो कि tirumala में है। हर दिन offline में 100 टिकट्स दिए जाते थे। जो भी लोग देश विदेशों से आ रहे हैं उनकी सहूलियत के लिए उन्हें बोर्डिंग पास को अटैच करना पड़ता है श्रीवारी offline tickets के साथ जो कि एयरपोर्ट में मिलते थे। लेकिन अगर आप बोर्डिंग पास को लेके आते हैं और tirumala जाकर गोकुलम गेस्ट हाउस में उसे दिखाते हैं तो आपको कंसिडर किया जाएगा। जिस दिन आप आते हैं उस दिन का टिकट नहीं मिलता है, नेक्स्ट डे का दर्शन टिकट मिलता है। एक घंटे में दर्शन हो जाता है। इसे Vip Break Darshan के अंतर्गत रखा जाता है। तो tirupati एयरपोर्ट में जो offline श्रीवानी ट्रस्ट डोनेशन के काउंटर्स हैं उन्हें दिसंबर 15 तक बंद कर दिया जाएगा। आपको दिसंबर 16 से tirumala जाकर ही offline में श्रीवानी ट्रस्ट डोनेशन टिकट्स मिलेंगे। और अगर आप एयरपोर्ट से आ रहे हैं तब आपको बोर्डिंग पास को ध्यान से रखना है। आप चाहें तो श्रीवानी ट्रस्ट डोनेशन टिकट्स ले सकते हैं। 100 का कोटा उन लोगों के लिए है जो लोग देश विदेश से आ रहे हैं, उनके सहूलियत के लिए ये टिकट्स हैं, तो इस बात का ध्यान रखें। अब समझते हैं दूसरा अपडेट क्या है। मार्च महीने के सारे दर्शन टिकट्स को ऑफिशियल वेबसाइट में भी अपडेट कर दिया गया है, एक बार जरूर चेक करें। कल ही मैंने वीडियो में समझाया था कि कौन से डेट में कौन सा टिकट रिलीज हो रहा है। एक बार आप फिर से ऑफिशियल वेबसाइट में सारे अपडेट्स साथ ही टाइमिंग को चेक करें। लाइव वीडियोस भी मैंने बनाए हैं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी एक बार चेक कर ले। एक अपडेट जो नया है ऑफिशियल वेबसाइट में वो है फ्लोट फेस्टिवल का, जो कि मार्च महीने के ट्वेंटियथ मार्च से लेकर ट्वेंटी फोर्थ मार्च तक होने वाला है। इस फ्लोट फेस्टिवल को तिप्पोत्सवम फेस्टिवल भी कहा जाता है। ये एक शोभा यात्रा, छोटी सी बोट फेस्टिवल है जिसमें हर दिन एक एक देवी देवताओं को पूरी तरह से सजाकर अलंकृत करके स्वामी पुष्करनी नदी में एक राउंड लगाया जाता है। एक छोटी सी शोभा यात्रा है जो पानी में होती है, तो इसीलिए इसे फ्लोट फेस्टिवल कहा जाता है। ये एक सेवा कार्यक्रम है।
इसकी टिकट्स भी आप बुक कर सकते हैं। एक मोबाइल से दो टिकट्स बुक होते हैं। पर पर्सन 500 रुपीज़ का चार्ज होता है। हर दिन 250 टिकट्स को रिलीज किए जाते हैं। ये लगभग रात सात बजे से लेकर आठ बजे तक का कार्यक्रम होता है। इस सेवा को देखने के बाद आप उसी टिकट से मंदिर के अंदर जाकर दर्शन कर सकते हैं मूल विराट की, यानी भगवान श्री Venkateshwara Swamy की। जो आप स्क्रीन पे विजुअल्स देख रहे हैं ये भी तिप्पोत्सवम फेस्टिवल के ही हैं। इन टिकट्स को आप दिसंबर 21 को सुबह 10 बजे ऑफिशियल बुकिंग वेबसाइट में बुक कर सकते हैं। जिस तरह अर्जित सेवा टिकट्स बुक होते हैं उसी तरह फ्लोट फेस्टिवल के भी टिकट्स बुक होते हैं। उसका भी ऑप्शन उसी में ही होता है, यानी उस कैटेगरीज में ही आपको मिल जाएंगे। एक मोबाइल से एक टिकट बुक कर सकते हैं या मैक्सिमम दो टिकट्स आप बुक कर सकते हैं। यहाँ ध्यान दें, क्योंकि ये सेवा टिकट है इसीलिए इससे पहले यानी छः महीने पहले अगर आपने कोई सेवा टिकट बुक नहीं की है तभी इस सेवा टिकट को आप बुक कर सकते हैं। यूजुअली दो सेवा टिकट्स के बीच में जो गैप होता है वो सिक्स मंथ्स का होता है। कोई भी ऑनलाइन टिकट हो या offline ticket हो या दो offline ticket के बीच में या दो ऑनलाइन टिकट के बीच में थर्टी डेज का गैप होना चाहिए और सीनियर सिटीजन के टिकट्स के बीच में नाइन्टी डेज का गैप होना चाहिए। तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखें, क्योंकि आधार कार्ड मैंडेटरी है और कोई भी आईडी कार्ड्स को एक्सेप्ट नहीं किया जाता है, इसीलिए आपका आधार कार्ड नंबर रिकॉर्ड हो जाता है। इस गैप को बहुत ही सीरियसली कंसिडर किया जाता है। अपने अपने ओरिजिनल कार्ड्स को जब आप tirumala आते हैं तब भी कैरी करें। बारह साल से कम उम्र के बच्चों का ना ऑनलाइन में टिकट होता है ना offline में टिकट होता है। इन्फेंट्स यानी एक साल से कम उम्र के बच्चों का, बच्चों के माता पिता का भी कोई टिकट की आवश्यकता नहीं। आप डायरेक्टली सुपतम एंट्री से भगवान के दर्शन लगभग एक घंटे में कर सकते हैं। लेकिन ये फ्री इन्फेंट दर्शन को दिसंबर 23 से लेकर जनवरी फर्स्ट तक कैंसिल कर दिया गया है। बाकी सारे दिन आप आराम से सुपतम एंट्री से एंटर कर सकते हैं। बच्चे के बर्थ सर्टिफिकेट को जरूर लेके आएं। अगर बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो डिस्चार्ज समरी जो मिलती है बर्थ के समय उसे भी आप ला सकते हैं। साथ ही एकादशी के दौरान दिसंबर अठारह से ही Recommendation Letters को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, क्योंकि दिसंबर उन्नीस को कोयल आलवाल का कार्यक्रम है, यानी एक शुद्धि कार्यक्रम होता है वैकुंठ एकादशी के पहले वाले दिन, इसीलिए दिसंबर अठारह से ही वीआईपी Recommendation Letters को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। इस बात की पूरी जानकारी रखें। तो दिसंबर सेवनटीन्थ तक ही आप लेटर्स सबमिट कर सकते हैं जेईओ कैंप ऑफिस में। मैंने वीआईपी Recommendation Letters के थ्रू किस तरह से दर्शन किया जा सकता है उसके ऊपर भी एक्सक्लूसिव वीडियो बनाया है, आप चाहें तो उसे भी चेक कर सकते हैं। और दिसंबर ट्वेंटी थर्ड से लेकर जनवरी फर्स्ट तक वैकुंठ एकादशी का पर्व है। इस पर्व के लिए फोर लाख ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पूरे दस दिनों के लिए offline tickets को रिलीज किए जा रहे हैं। नौ काउंटर tirupati में बनाए जाएंगे। उन नौ काउंटर के नाम अभी तक संस्थान ने कंफर्म नहीं किया है। एक एक काउंटर में फिर दस सब काउंटर्स रहते हैं, तो बहुत चांसेस है offline tickets एकादशी के दौरान मिलने के लिए। तो जैसे जैसे अपडेट आते हैं संस्थान की तरफ से, वैसे ही हम इस चैनल में आपको अपडेट देते जाएंगे। अभी की जो स्थिति है, संस्थान ने ये क्लियर किया है कि दिसंबर ट्वेंटी सेकेंड से वैकुंठ एकादशी offline tickets मिलेंगे। यहाँ ध्यान दें, tirumala में आप एकादशी के दौरान यानी वैकुंठ एकादशी के दौरान या तो आपके पास offline ticket होना चाहिए या Online Ticket होना चाहिए। धर्म दर्शन यानी बिना किसी टिकट के दर्शन अलाउड नहीं है मंदिर के अंदर इन दस दिनों के लिए। आशा करती हूँ ये सारे अपडेट्स आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहे होंगे। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।